इससे आप पहचान कर सकते हो कि ये वुल्फ स्नेक है, ये एक कॉमन क्रेट स्नेक है। आ, दोस्तों आपके सामने ये जो स्नेक है इसको कॉमन क्रेट कहते हैं और इसके बारे में बहुत सारी वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है। ये स्नेक हाईली वेनमस स्नेक है जिसमें न्यूरोटॉक्सिन नाम का वेनम पाया जाता है जो कि शरीर में मौजूद नर्वस सिस्टम को डैमेज कर देता है और आ, कुछ ही देरी बाद उसकी मौत हो जाती है। लेकिन ये स्नेक है जो कि इसको इंडियन वुल्फ स्नेक के नाम नाम से जाना जाता है और इसको वुल्फ स्नेक इसलिए कहा जाता है कि इसका जो आगे का जो मुंह होता है वो भेड़िए से थोड़ा मिलता है, इसको वजह से इसको नाम वुल्फ स्नेक दिया गया है। और इसके भी शरीर पर पट्टे जो बने होते हैं वो लगभग लगभग कॉमन क्रेट की तरह ही दिखते हैं। बट आप इसकी पहचान कैसे कर सकते हो, इसके जो पट्टे हैं, जो लाइन है वो कॉमन क्रेट से थोड़े जाड़े होते हैं, जाड़े मोटे होते हैं और कॉमन क्रेट की जो लाइन है वो पतली होती है। दूसरी चीज़ आपको देखने को मिलेगी, कॉमन क्रेट का जो लाइन का जो शेप है वो वी आकार में नीचे की तरफ जा रहा है और ये एक फिक्स डिस्टेंस पर जाते ही है। और इस पर जो है इसका कलर भी थोड़ा अलग रहता है, ये चॉकलेटी रहता है। अगर बेरिड वुल्फ स्नेक है तो उसका कलर ब्लैक रहेगा, लेकिन इसके मुंह का जो शेप है वो इसी टाइप का रहेगा। जैसे कि यहाँ पर कॉमन क्रेट के ये जो लाइन है वो नहीं होती है, आप देख पा रहे हो दोनों स्नेक में कि कॉमन क्रेट जो स्नेक होता है इस पर यहाँ पे लाइन नहीं होती है, लेकिन इसके वुल्फ स्नेक के जस्ट यहाँ पर एक लाइन होती है। इससे आप पहचान कर सकते हो कि ये वुल्फ स्नेक है, ये एक कॉमन क्रेट स्नेक है। दूसरी चीज़, कॉमन क्रेट स्नेक की जो साइज़ रहती है वो वुल्फ स्नेक से काफ़ी बड़ी रहती है। अगर बेबी कॉमन क्रेट है तो ही इस प्रकार का स्नेक आपको दिखने को मिलेगा, वरना ये स्नेक बिग साइज़ का ही पाया जाता है। तो अगर इस टाइप का कोई स्नेक दिखता है आपके घर में तो आप उसको वुल्फ स्नेक समझकर गलती ना करें पकड़ने, क्योंकि ये बाइट कर गया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो आज के लिए इतना काफ़ी, दोनों स्नेक को मैं यहाँ रिलीज़ कर देता हूँ। ऐसी सिचुएशन में एक रेस्क्यूर के लिए मैं अच्छी जानकारी देता हूँ कि इस प्रकार से जब भी आप रेस्क्यू करके जब रिलीज़ करते हो तो दोनों स्नेक को अलग अलग डिस्टेंस पर रिलीज़ करें, क्योंकि कॉमन क्रेट स्नेक सिर्फ सांपों का ही शिकार करता है और कई बार मेंढक वगैरह चूहे खाने की कोशिश करता है, पर ज़्यादातर इसको स्नेक ही पसंद होते हैं। तो छोटे मोटे स्नेक को ये आसानी से डाइट कर जाता और निकल जाता है। तो चलो मैं यहाँ रिलीज़ करता हूँ और बाकी आज के लिए इतना काफ़ी। थैंक यू सो मच हमारे वीडियो में टाइम देने के लिए। जय हिंद दोस्तों।